Hello guys, welcome to youth competition time. आशा करते हैं आप लोग सब स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में बहुत अच्छे से लगे होंगे। आपको ये पता है RRB JE, मैंने आपको वो सारी इंपॉर्टेंट बुक आपको बता दिया हूं जो RRB JE या आरआरबी एलपी स्टेज वन में आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वो चारों बुक का वीडियो आपको बनाया था। तो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल सब कमेंट सेक्शन में ये आ रहा था सर कि जो हमारा ये चाहे इलेक्ट्रिकल ब्रांच के स्टूडेंट हो, चाहे सिविल ब्रांच के स्टूडेंट हो या मैकेनिकल, वो कौन सी बुक हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करना शुरू करें जिससे हमारा RRB JE में स्टेज टू में सिलेक्शन हो जाए। और स्टेज टू ही आपका मेरिट बनाता है, इसलिए आपको सबसे ज्यादा मार्क्स स्टेज टू में ही लाने पड़ेंगे। स्टेज वन आपका क्वालिफाई होता है, ये पता ही आपको, जिसमें रीजनिंग, एप्टीट्यूड और आपका जनरल साइंस, जनरल नॉलेज का होता है। उसके लिए भी मैंने आपको डिटेल में वीडियो बनाया है कि आपको कौन सी बुक आपको प्रैक्टिस करके जानी पड़ेगी जिससे आपका सिलेक्शन स्टेज वन में हो जाए। आज हम लोग बात करेंगे स्टेज टू और वो कौन सी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है जिसको तीनों ब्रांच को डिस्कस करेंगे कि किसकी प्रैक्टिस करके आप स्टेज टू में नाम सिर्फ क्या क्वालिफाई करोगे, क्योंकि आप मेरिट उससे बनेगी तो आपको उसमें नंबर भी अच्छे लाने पड़ेंगे। और आपको ये पता है खासकर मैकेनिकल इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर वालों के लिए ये करो या मरो की स्थिति है, क्योंकि वैकेंसी आपको पता है मैकेनिकल में सबसे कम आती है और ये रेलवे में भी कमी आई, समझ रहे हो आप बात को। लेकिन आपको कंपटीशन है, लड़ना पड़ेगा, फाइट करनी पड़ेगी, सिलेक्शन लेना पड़ेगा। समझ में आ रही बात? जहां SSC JE में आपके 40 से 50 सीट है, आपकी बात जोन वाइज की भी बात करेंगे तो 2000 से 2500 तक वैकेंसी आपके पास है। तो लेकिन आपको अब क्योंकि फाइट बहुत ज्यादा है, क्योंकि इस वैकेंसी का इंतजार बहुत दिनों से लोग कर रहे हैं और स्टूडेंट उतने अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं, तो आपका कंपटीशन अगर Mechanical Engineering में करें तो वो सबसे ज्यादा रहने वाला है। आपके लिए जो खास बातें रहने वाली है वो मैं डिस्कस करता हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं Mechanical Engineering के लिए कि Mechanical Engineering में कौन सी बुक सर हम लोग लगाएं या प्रैक्टिस करें जिससे हमारा नंबर जो स्टेज टू में आए वो इतना अच्छा हो कि आप मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाए। तो वो ये तीन बुकें हैं। सबसे पहले किसी भी एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और आपको previous year question, syllabus, pattern कुछ भी कहीं भी सर्च करने की जरूरत नहीं है। उसके लिए ये जो हमारी बुक है मैकेनिकल एंड एलाइड इंजीनियरिंग, ये देख रहे हो आप, जो लेटेस्ट 2019 की बात मैं कर रहा हूं, जो पेपर हुए थे 29, 30 और 31 तारीख को, वो तीन पेपर, सिर्फ तीन पेपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उनको आपको पहले लगा के चेक करना पड़ेगा कि आप अभी किस <clears throat> तैयारी के किस फेज में हो, आपको कितनी नॉलेज है, क्या आपको पढ़ना है, वो ये तीन पेपर से आप पता कर सकते हो। और इस बुक को जब ओपन करोगे आप तो यहाँ पे आप देखोगे आपको पैटर्न, सिलेबस, टॉपिक सब कुछ यहाँ पे डिटेल एनालिसिस के साथ दिया हुआ है। तो ये तो हो गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बात कि यहाँ से सर हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालाइज किया कि किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद क्या है सर, ये दूसरी बुक है जिसमें सात ये तिहत्तर सौ, ये क्या है सर, रैपिड फायर, मतलब क्विक रिवीजन, क्विक रिवीजन। यहां से आप जितने सिर्फ RRB JE खासकर आपका स्टेज टू के लिए बनाया गया है, ये तिहत्तर सौ क्वेश्चन है। ये क्या करता है सर, आपका हर एक सब्जेक्ट का, चाहे आप मैकेनिकल की बात करो, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की बात कर लो, प्रोडक्शन की बात कर लो, समझ रहे हो आप, मशीन डिजाइन की बात कर लो, फ्लूइड मैकेनिक्स की बात कर लो, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग की बात कर लो, उनके सबसे इंपॉर्टेंट वन लाइनर आपको इस बुक में मिल जाएंगे। इसमें इसीलिए इसको क्या नाम दिया सर, रैपिड फायर, ताकि आपके अगर एग्जाम में ये बुक इतनी इंपॉर्टेंट रहने वाली है कि आपके एग्जाम के दस दिन पहले ये बहुत ज्यादा काम में आएगी, क्योंकि आपको क्या होता है कि एक बार पूरे सिलेबस को गो थ्रू होना होता है और वो आप इसी से कर पाओगे, क्योंकि वन लाइनर में सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम में आए हुए सारे जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स है ना, वो सारे वन लाइनर में ही इसमें बना दिए गए, ताकि आपका क्विक रिवीजन हो सके। तो एग्जाम के दस दिन या पंद्रह दिन पहले ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप टेस्ट दे रहे हो तो टेस्ट के लिए भी ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट दे रहे हो, टॉपिक वाइज टेस्ट दे रहे हो, वो भी इसके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस टॉपिक को आपने खोला और आपने क्विक रिवीजन किया, उसके बाद आपने क्या किया सर, टेस्ट किया। ये तो दो बुक हो गई आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और ये आपका रैपिड फायर। थर्ड बुक जो आपको सिलेक्शन दिलाएगी RRB JE में, वो रही ये, जिसमें कितने क्वेश्चन है सर आपके, <clears throat> तिरालीस सौ प्लस क्वेश्चन है इसमें। और ये क्या है सर, ये जो बुक रहने वाली है RRB JE की, वो ऑल ओवर इंडिया में जितने भी रेलवे एग्जाम हुए, चाहे आप कोंकण रेलवे ले लो, समझ रहे हो आप बात को, आप जेएमआरसी ले लो, एलएमआरसी ले लो, डीएमआरसी ले लो, जितने भी आपके रेलवे के एग्जाम हुए वो सारे क्वेश्चन से ये मिलके बने हुए हैं जो आपके RRB JE स्टेज टू के सिलेबस में है। और इस बुक को अगर आपने, मैं आपको बता रहा हूं अभी आपके लिए स्टेज टू के लिए टाइम है, मैं आपको ये बता दे रहा हूं, आप बहुत आसानी से इसको दो बार लगा सकते हो। और सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो आपका ये बुक है और ये बुक है YCT पब्लिकेशन पे, जो आपका इंजीनियरिंग का चैनल है, उस पे आपको इन दोनों बुकों का proper video solution with concept वो चल रहा है। उसमें आप जाके देख सकते हो, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स खत्म हो चुका है, मटेरियल साइंस खत्म हो चुका है, और वहां पे आप देखोगे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल खत्म हो चुका है। एक एक क्वेश्चन को डिटेल में एनालिसिस किया गया और क्या क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है वो भी डिस्कस किया गया है। तो ये इन दोनों बुक का Video Solution फ्री में यूट्यूब पे दिया जा रहा है आपके सिलेक्शन के लिए। यूथ हमेशा ही आपको चाहे बुक के टर्म्स में बात कर लें, चाहे वीडियो लेक्चर के टर्म में बात कर लें, हमेशा आपके साथ बहुत मिनिमम प्राइस पे देता आ रहा है, लेकिन अभी तो आप इन पूरे बुकों का Video Solution आपको फ्री में दे रहा है। आप समझ रहे हो, तिरालीस सौ question proper solution with concept, और क्या क्वेश्चन आ जा सकता है वो सारा बताया गया है। आपकी कोई भी डाउट है आप इस बुक को परचेज करिए, क्वेश्चन लगाइए, किसी भी क्वेश्चन में डाउट है आप जाके Video Solution देख सकते हो। और YCT app जो है उसमें भी ये तीनों बुक का आपको ई बुक, अगर मान लीजिए कोई <clears throat> ई बुक फॉर्मेट में पढ़ना चाह रहा है, ऑफलाइन में ऑफलाइन बुक नहीं पढ़ना मंगाना चाह रहा है, वो ई बुक फॉर्मेट में भी पढ़ सकता है। और वहां पे भी जाओगे YCT app पे भी देखोगे आप, तो वहां पे भी आपको इन दोनों बुक का Video Solution मिल जाएगा। समझ रहे हो आप बात को, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और ये अगर आपने लगा लिया, और आपको ये एग्जाम से पहले दो बार लगाना है, दो बार लगाना है, क्योंकि आपको स्टेज वन स्टेज टू की तैयारी दोनों एक साथ करनी पड़ेगी। क्या पता है स्टेज वन के बाद वो विद इन वन मंथ आपको स्टेज टू के लिए बुला ले। समझ रहे हो आप बात को? तो आपको ये अभी आप प्रैक्टिस करो स्टेज वन की, लेकिन उसके साथ साथ एक एक सब्जेक्ट का आप क्वेश्चन लगाते रहो। और मैं आपको ये गारंटी बता रहा हूं, पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको मैं बता रहा हूं, बहुत इंजीनियरिंग के जितने स्टूडेंट है मैकेनिकल के, बहुत दिन से तैयारी कर रहे हैं। अब आपको जरूरत है क्वेश्चन की प्रैक्टिस की, और वो क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप यहां से कर सकते हो, और कहीं क्वेश्चन ढूंढने की जरूरत है नहीं। समझ रहे हो आप बात को? अगर आप तिरालीस सौ क्वेश्चन लगा ले रहे हो, आपका सिलेक्शन हंड्रेड वन परसेंट है। और मैं आपको ये बता रहा हूं ना, आपको Video Solution भी मिल जाएगा। अगर यही बात हम लोग करें सिविल इंजीनियर की, तो यही तीनों बुक आपके लिए किसके लिए है सर? सिविल ब्रांच के लिए। सिविल ब्रांच की अभी RRB JE में आपने देखा होगा यूपी ट्रिपल एससी भी लगा हुआ है। यूपी ट्रिपल एससी के में भी आपके कितने पचपन सौ वैकेंसी आई थी, तीन हजार वैकेंसी RRB JE में भी है। तो सिविल के लिए तो क्या है, बहुत ढेर सारी वैकेंसी। और ये बुक ऐसा नहीं है कि सिर्फ RRB JE के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपके यूपी ट्रिपल एससी जेई के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जेई के क्वेश्चन एक दूसरे के एग्जाम में आते हैं, बस सब्जेक्ट के कुछ वेटेज चेंज होते हैं। समझ में आ गई बात? क्लियर? अरे क्लियर है कि नहीं? जैसे एनवायरमेंट की बात करें क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, बिल्डिंग मटेरियल के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के क्वेश्चन आते हैं, फ्लूइड मैकेनिक्स और मशीनरी के क्वेश्चन आते हैं, सर्वे के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। आप समझ पा रहे हो? तो ये आपकी तीनों बुक बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली। ये यहां पे पैंतालीस सौ इक्कीस क्वेश्चन है, इसका Video Solution कराया जा रहा है। इस बुक का भी Video Solution आपको यूट्यूब चैनल पे, YCT पब्लिकेशन के इंजीनियरिंग चैनल पे इनका आपको प्रॉपर सोल्यूशन मिल जाएगा। समझ में आ रही बात? इसके लिए भी आपका यहां पे देखो रैपिड फायर, रैपिड फायर भी, इसमें भी आपको वन लाइनर, जितने इंपॉर्टेंट आपके जेई के एग्जाम हुए उनके क्वेश्चन को वन लाइनर में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो आपके लिए ये क्विक रिवीजन का काम करेगा।
अब रही बात, ये तो हो गई सिविल के लिए। थर्ड अगर हम बात करें तो ये आपके लिए इलेक्ट्रिकल एंड एलाइड इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एलाइड इंजीनियरिंग उनके लिए भी सेम है। समझ में आ रही बात ही? मैं ये वीडियो इसलिए लाया हूं कि बहुत लोगों को पता नहीं है सर कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है। आपको मैं बता रहा हूं इस दो, इन तीनों बुक से मैकेनिकल की खास बात मैं कर रहा हूं, मैकेनिकल के लिए थोड़ा कंपटीशन ज्यादा है, इस बात को समझ रखिए, क्योंकि SSC JE में सिविल की जो वैकेंसी आई है वो आपको पता है हमेशा 900 या 1000 तक वैकेंसी रहती है, लेकिन मैकेनिकल की वहीं पे 150 या 200 तक ही रहती है। समझ में आ रही है? वो भी किसके साथ, इलेक्ट्रिकल के साथ कंबाइंड होके, तो वहां पे आपका सिलेक्शन लेना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पे RRB JE में आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। मैंने आपको स्टेज वन के लिए भी बताया है कि स्टेज वन के लिए आपको सिर्फ उन बुकों की बहुत पूरे क्वेश्चन नहीं लगाने होते हैं यार। आप इस बुक को भी लगाओगे तो इसमें भी आपको आधे से ज्यादा क्वेश्चन पहले से ही आते रहे। उसमें क्या है, जो क्वेश्चन में आप स्टक कर रहे हो, जिसमें फंस रहे हो, आप उनको नहीं समझ में आ रहा, आप जाके यूट्यूब चैनल पे फ्री वीडियो पड़ा या YCT ऐप में चले जाओ, आप वहां से आप फ्री वीडियो पड़ा हुआ है, आप जाके अपने डाउट को क्लियर कीजिए। कोई भी डाउट आ रहा कमेंट सेक्शन में पूछिए, आपके सारे क्वेश्चन का जवाब मिलेगा। YCT ऐप पे एक डाउट सेक्शन भी बनाया गया, वहां पे आप जाके देखोगे अपने डाउट सिर्फ फोटो खींच के भेजना है, आपको प्रॉपर सोल्यूशन मिल जाएगा। सारी व्यवस्थाएं आपकी RRB JE के सिलेक्शन के लिए की जा चुकी हैं। तो आपको अब सिर्फ क्या करना है कि ये इन बुकों को मैं आपको बता रहा हूं, स्टेज टू क्लियर करने के लिए तीन बुक आपको लेनी पड़ेगी और इन तीन बुक लेके आपकी प्रैक्टिस आज से शुरू होनी चाहिए। कोई ये भी ना सोचे कि स्टेज वन में पहले तैयार कर लेता हूं फिर स्टेज टू तैयार करता हूं, टाइम नहीं रहेगा। आप स्टेज वन तैयारी करो, लेकिन दो घंटे आप स्टेज टू के लिए भी दो, क्योंकि मेरिट इसी से बनेगी। अरे समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे? तो आप ये बुक कहाँ का आ, मिल सकता है आपको सर? ये तो YCT पे ऐप पे ऑफिशियल वेबसाइट से आप मंगा सकते हो, फ्लिपकार्ट पे मंगा सकते हो, अमेजन से मंगा सकते हो। समझ में आ रही बात? तो इस बुक को लेके अपनी तैयारी RRB JE stage two की शुरू कर सकते हो। Thank you very much.